Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं DDU गोरखपुर युनिवर्सिटी की बात करेंगे। तो जो भी छात्र गोरखपुर युनिवर्सिटी से है तो उसके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं। ये आपका एग्जाम जो हो रहा है 2022 का एग्जाम जो होने वाला है, ठीक है, मार्च में आपके स्टार्टिंग हो जाएंगे एग्जाम। तो उनके लिए हम BA 3rd ईयर वालों के लिए जियोग्राफी का पेपर देख रहे हैं। जियोग्राफी का फ़र्स्ट paper है, ठीक है। और कुछ स्टूडेंट Bsc वाले भी जियोग्राफी को देख ले लेते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ सिर्फ BA वालों की बात करने वाला हूँ, या फिर Bsc में भी आपने ले रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है। कुछ कुछ छात्र ले लेते हैं जियोग्राफी को, ठीक है, और जैसे कि सेकंड ईयर में ले रखा है बहुत छात्रों ने, तो वही है। तो यहाँ मैं बात करने वाला हूँ BA 3rd ईयर वालों की जियोग्राफी का आपका फ़र्स्ट paper है। इस फ़र्स्ट paper में हमें क्या क्या याद करना है ये जरूरी बन जाता है। मैं इस वीडियो में केवल 10 से 11 क्वेश्चन दूंगा और इन क्वेश्चनों को याद करके मैं आपसे वादा कर सकता हूँ 85% प्लस यहाँ से देखने को मिलेगा। आपका जैसा ही पेपर हो जाए तुरंत मुझे आप वो मेरा नंबर आप याद कर लीजिए, seven zero three seven three two seven eight और थ्री एट, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मतलब व्हाट्सअप नंबर भी दे रखा है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप वहां जाके सिंपल तरीके से मुझे एक आप पूरे पेपर का फोटो खींचकर या फिर पीडीएफ बनाकर, ठीक है, या फिर आप पीडीएफ बनाकर मुझे सेंड कर देना, जिसका मैं आपको सोल्यूशन करके दिखाऊंगा कि हाँ जो क्वेश्चन मैंने दिए थे वही क्वेश्चन आपका 100% फंसे हैं। तो पेपर होते ही मुझे आप तुरंत व्हाट्सएप पर शेयर किया करो पीडीएफ बनाकर या फिर फोटो खींचकर जरूर शेयर किया करो सभी लोग, ठीक है। अब यहां मैं आपको बता दूं आपको क्या क्या पढ़ना है फ़र्स्ट paper में जियोग्राफी के। देखो यहां आपके सामने कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। देखो यहां पहला, यहां बोला गया है, पहला क्वेश्चन ये ये बोला गया है प्राचीन काल में भूगोल। आप जियोग्राफी कहते हैं भूगोल को, तो प्राचीन काल में भूगोल के बारे में बोला गया है कि भारत और वैदिक महाकाल जो महाकाव्य है और पुराण कह सकते हैं पुराण काल है, उनके दौरान भौगोलिक ज्ञान बताना है आपको। जैसे कि जो प्राचीन काल में जो भूगोल था, जियोग्राफी था, उसमें महाकाव्य के बारे में और पुराण काल के बारे में, ठीक है, जो भौगोलिक ज्ञान प्राप्त हुआ है हम लोगों को, वो क्या-क्या प्राप्त हुआ है, ये इस तरीके से क्वेश्चन आपका, आपके पास नोट्स बुक गैस पेपर वगैरह पड़ा होगा है, तो उसको आप ओपन करिए और इसमें इस तरीके से क्वेश्चन दिया होगा कि महाकाव्य और पुराकाल के भौगोलिक ज्ञान के बारे में उड़न मतलब कि वर्णन करिए या उल्लेख कीजिए, इस तरीके से होगा आपका लिखा हुआ। तो आप वहां टिक लगा लो, ठीक है, उस क्वेश्चन पे टिक लगा लो, मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखना। ये भारत वैदिक छोड़ देना कोई दिक्कत नहीं, लेकिन महाकाव्य के बारे में और पुराण काल के बारे में जरूर पढ़ लेना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भारत के प्राचीन काल यो मतलब भूगोल के बारे में, ठीक है। उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछता है कि इनका योगदान पूछ लेता है, मतलब कि यहाँ देखो चार जो भूगोल शास्त्री है कह सकते हैं, इनके चार के उन्होंने योगदान पूछे हैं, लेकिन मैं आपको मतलब भूगोल के जियोग्राफी के अंदर उनका क्या योगदान रहा है, तो मैं सबसे इन चार में से सिर्फ आपको दो या तीन इंपोर्टेंट बताऊंगा। एक है आर्यभट्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, दूसरा है ब्रह्मगुप्त मोस्ट इंपोर्टेंट है, और है उसके बाद है कह सकते हैं भास्कराचार्य, ठीक है। तो भास्कराचार्य जो है आप इतने को याद कर लीजिए।
इनको ये तीन के बारे में इनका योगदान क्या रहा है भूगोल ज्योग्राफी के अंतर्गत, आप इनको याद कर लेना, इसको छोड़ देना, ठीक है। इनको एक बार पढ़ लोगे तो बना बना के लिखा होगे, ठीक है। उसके बाद में एक क्वेश्चन और आता है जिसे पूछता है ग्रीक और रोमन, ठीक है, भूगोलवेत्ता का योगदान क्या रहा है। मतलब कह रहा है कि ग्रीक भाषा और रोमन भाषा दो भाषाएं होती हैं, इनके इनके अंदर भूगोल जो वेत्ता होते हैं उनका योगदान क्या रहा है, ये मुझे बताइए। तो आप रोमन और ग्रीक भाषा के बारे में देख लेना, एक क्वेश्चन आपका पक्का मिलेगा वहां इससे क्वेश्चन देखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्य युग में भूगोल और अरब भूगोलता का योगदान क्या रहा है। देखो मध्य युग में भूगोल जो है उसमें अरब जो भूगोलवेत्ता होते हैं उनका योगदान क्या रहा है, ठीक है, आप इस क्वेश्चन को देख लेना। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि यूरोप में पुनर्जागरण काल का वर्णन करो। मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट पूछा था कि यूरोप में पुनर्जागरण काल का वर्णन करो या फिर उल्लेख करो, इस तरीके से आपसे क्वेश्चन बनता है, आप इसको अच्छे तरीके से याद करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रसिद्ध यात्री और उनकी भौगोलिक खोजें। ये इस तरीके से क्वेश्चन बनता है कि आपसे पूछेगा तीन, देखो आपके गैस पेपर में लिखा होगा कि प्रसिद्ध यात्री और उनके भौगोलिक खोजें, तो चार से पांच, मैं ज्यादा नहीं कहूंगा, आप चार से पांच यात्रियों के बारे में पढ़ लेना और उन्होंने कौन कौन सी खोज की थी वो आप देख लेना, बस इतना आपको पढ़ लेना। ये मोस्ट इंपोर्टेंट में लगा देना, ये वेरी इंपोर्टेंट है। उसके बाद में जर्मन स्कूल ऑफ ज्योग्राफी, मतलब पूछता है कि जर्मन स्कूल ऑफ ज्योग्राफी, मतलब कि जो जो हमारे ज्योग्राफी का मतलब होता है जो भूगोल है, भूगोल के जो स्कूल जर्मन में जो स्कूल बनाए गए हैं उनका क्या है, उनका वर्णन करो, उसमें क्या क्या पढ़ाया जाता है, मतलब उसके बारे में आपको डिस्कस कर लेना थोड़ा जर्मन स्कूल ऑफ ज्योग्राफी के बारे में, ठीक है। उसके बाद में एक क्वेश्चन यहां से बनता है इस तरीके से कि पूछ लेता है कंट्रीब्यूशन ऑफ फॉरेस्ट, मतलब कि जंगल में जो होता है कंट्रीब्यूशन के बारे में पूछता है, और ये कंपटीशन पूछ लेना, कांट के बारे में छोड़ देना, और रीटर के बारे में पढ़ लेना, रीटर क्या होता है, और हिटनर हिटनर क्या होता है ये पढ़ लेना, इसको छोड़ देना बाकी, ठीक है। और फेज स्कूल ऑफ जियोग्राफी, देखो फेज, देखो हमने पढ़ा जर्मन स्कूल ऑफ जियोग्राफी, अब यहाँ यहाँ दिख रहा है French French school of geography पढ़ेंगे, और कस्टिवे यहाँ बोला गया कस्टिवेशन ऑफ विलेज, इसको छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं, इसको छोड़ो, ठीक है। इसको जो मैं आपको गोल गोल कर रहा हूँ इसको ध्यान से देख के जाना है, एक बार पढ़ लेना इनके बारे में, ये दोनों मोस्ट इंपोर्टेंट है, जर्मन वाले और फ्रेंच वाले, ठीक है। अब उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बोला गया है श्वेत भूगोल, श्वेत जो भूगोल होता है, कहते हैं श्वेत भूगोल के बारे में। इसमें श्वेत भूगोल के अंतर्गत आता है कि भूगोल विज्ञान का विकास, मतलब कि भौगोलिक विज्ञान का विकास कैसे हुआ, जो भौगोलिक ज्ञान है उसका विकास कैसे हुआ था, ये आपसे पूछता है। ये आपसे पूछता है डोकुवैच क्या होता है, उसके बारे में आपसे पूछ लेता है डोकुवैच के बारे में। मोनो कह सकते हैं मोनो जो लोमोनोसोवा होता है, लोमोनोसोवा जिसे कहते हैं, उसके बारे में पूछ लेता है आप, ठीक है। लोमोनोसोवा शोप के बारे में उनका योगदान क्या रहा है, इनके योगदान के बारे में पूछ लेता है कि भौगोलिक ज्ञान के विकास के बारे में इन लोगों का योगदान क्या रहा है, ठीक है। तो आप थोड़ा सा पढ़ लेना। उसके बाद में अमेरिकन स्कूल के बारे में, अमेरिकन स्कूल, अमेरिकन स्कूल देखो, अमेरिकन स्कूल में क्या हुआ है, डेविस।
सैंपल, ठीक है, और कार्ल सोयर का योगदान क्या रहा, इनके योगदान के बारे में आप देख लेंगे, ठीक है। डेविस के बारे में, जैसे अमेरिका में स्कूल है, ठीक है, तो अमेरिकन स्कूल में कुछ लोगों का योगदान बहुत ज्यादा रहा है, जैसे कि डेविस का योगदान रहा है, ठीक है, सैंपल का योगदान रहा है, इनके कार्ल सोयन का योगदान रहा है, तो इन योगदानों के बारे में इनको देख लेना, ठीक है, और बाकी ज्यादा कुछ देखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में ब्रिटिश स्कूल देखो, अब देखो ब्रिटिश स्कूल आपको पढ़ना पड़ेगा। ब्रिटिश स्कूल में इन लोगों का योगदान बहुत ज्यादा रहा है, तो इनमें से दो तीन को पढ़ लेना। ब्रिटिश युग में जो मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके गैस पेपर क्वेश्चन बैंक में दे रखा है, वो पढ़ लेना, ठीक है, उनका योगदान के बारे में एक इसका पढ़ लेना, ठीक है, मैकिंडर का, और एक पढ़ लेना एलडी इसका, ठीक है, बाकी छोड़ देना। यहाँ देखो भूगोल प्रकृति, यहाँ बोला गया है भूगोल की प्रकृति एवं कार्य क्षेत्र, विज्ञान के रूप में भूगोल का वर्णन करना है कि ये पूछेगा कि भूगोल की प्रकृति कैसी होती है, उसका कार्य क्षेत्र क्या होता है, विज्ञान के रूप में भूगोल का वर्णन करना है, ठीक है, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आपको बोला भूगोल के जो हालिक जो रुझाव है, मतलब कि जो हालिया रुझाव कह सकते हैं, जो हाल ही में और जो भूगोल के जियोग्राफी के जो रुझाव देखने को मिलते हैं या रुझान देखने को मिलते हैं वो किस तरीके से होते हैं, ठीक है, वो हम देखेंगे रुझान के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बनता है कि भारत के भूगोल की जो प्रगति कैसे होती है, प्रतिगति बोल सकते हैं या फिर प्रगति किस प्रकार से है। तो भारत में जो भूगोल की प्रगति मतलब बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, ये भूगोल ज्योग्राफी के बारे में नॉलेज हो रही है भारत में, तो वो क्यों हो रही है, ठीक है, तो उसके बारे में आपको थोड़ा सा डिस्कस कर लेना। बस ये क्वेश्चन थे 2022 में आने वाले जो आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये केवल गोरखपुर युनिवर्सिटी के लिए है क्योंकि गोरखपुर युनिवर्सिटी का थोड़ा सिलेबस चेंजेस है, बाकी जो मैंने आल यूनिवर्सिटी के लिए डाल रखे हैं आप वो उसको ध्यान से देख लीजिएगा, बाकी कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है। बाकी मैं इसका जियोग्राफी का सेकंड पेपर मैं सेकंड वीडियो में अपलोड कर दूंगा जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching the video, bye bye.